अगर आपका मानना है कि जॉब ढूँढने का प्रोसेस, जिसको कि जॉब सर्च भी कहते हैं, बड़ा ही एंजाइटी से भरा हुआ है और कष्टदायी है, तो मैं शायद आपके साथ सहमत हो जाऊँगा, क्योंकि ये वो चीज़ है जिसमें आपकी पेशेंस की, यानी कि आपके धैर्य की पूरी परीक्षा ली जाती है। आप क्या करते हैं कि जॉब के एडवर्टाइजमेंट को ढूंढते हैं, उसको पढ़ते हैं, फिर अप्लाई करते हैं, अपना रिज्यूमे अटैच करते हैं या फॉर्म भरते हैं और फिर आप ईमेल चेक करते रहते हैं। चलिए मान लीजिए कि खुशकिस्मती से आपको इंटरव्यू कॉल आ गई और आप कहते हैं कि इंटरव्यू बहुत अच्छा हुआ, या हो सकता है कि सीरीज ऑफ इंटरव्यूज आपके हुए हों और आपके सभी इंटरव्यूज लगभग अच्छे रहे। अब आप फिर से ईमेल बार-बार चेक करते हैं, न जाने दिन में कितनी बार अपना इनबॉक्स चेक करते हैं कि क्या कॉल आ गई, क्या मुझे ऑफर आ गई। और एक दिन लीजिए आपको ईमेल आ ही जाती है और धड़कते हुए दिल से जब आप ईमेल चेक करते हैं तो उसमें एकदम से आघात लगता है, उसमें लिखा होता है अनफॉर्चुनेटली, और बस आप समझ जाते हैं कि क्या हुआ, या we regret to inform you, और आपका दिल टूट जाता है। और ये वो स्टेज है जहां पर हम में से अधिकतर लोग या तो गुस्से में उस ईमेल को डिलीट कर देते हैं या अपना लैपटॉप बंद कर देते हैं और बहुत ही डिसअपॉइंटेड, डिस्गस्टेड फील करते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि इस अनफॉर्चुनेट इवेंट को आप एक अपॉर्चुनिटी में बदल सकते हैं? जी हाँ, ये मुमकिन है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप कटारिया और आप हैं Careers and Money चैनल पर, जहां पर हमें आपकी करियर की ग्रोथ और मनी की ग्रोथ की चिंता होती है। तो आइए मैं आपके साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करने जा रहा हूं जहां पर आप रिजेक्शन वाली ईमेल को पढ़ के उदास भी नहीं होंगे, बल्कि ऐसी चीज को आप एक अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे? बहुत ही आसान है, सिर्फ एक दो स्टेप्स में मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले आपको उस ईमेल का जवाब जरूर भेजना चाहिए। हाँ, उस केस में कुछ नहीं कर सकते हैं जहां पर आपको do not reply से ईमेल आई हुई है, पर शायद ऐसा कम ही होता है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ईमेल का जवाब देना एक अच्छी बात है। इससे आप अपने आप को शो करते हैं कि आपने इस चीज को बड़े ही ग्रेसफुली लिया है और अभी आप कम्युनिकेशन का जो टू वे रास्ता है उसको बंद नहीं कर रहे हैं। जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना कि बी ए गुड स्पोर्ट, तो वो क्वालिटी आपको दिखानी है। और ये चीजें हो सकता है कि जो हायरिंग मैनेजर है या रिक्रूटमेंट मैनेजर है उसको बहुत अच्छी लगे और वो आपको हमेशा के लिए अपने दिमाग में बिठा ले और जब भी कोई फ्यूचर अपॉर्चुनिटी आए तो शायद वो सबसे पहले आपको कांटेक्ट करेगा। दूसरा, इस इंसिडेंट को एक अपॉर्चुनिटी में कैसे कन्वर्ट करें, इसका बड़ा सिंपल आंसर है कि भाई email लिखिए। और email में क्या लिखना चाहिए उसको समझाने से पहले मैं जल्दी से बता दूं कि आपकी email रिप्लाई बड़ी ही शॉर्ट और बड़ी ही क्रिस्प होनी चाहिए। और दूसरा, उसमें ये बखान ना करिए कि मेरा दिल टूट गया, ये मुझे आपके यहाँ काम करने की बड़ी इच्छा थी और मेरे को तो और कोई कंपनी सूझ ही नहीं रही है, मैं काम करूंगा तो केवल आपकी कंपनी के साथ। ये सब ड्रामे छोड़िए। और चाहे आप सचमुच में ऐसा महसूस कर रहे हैं पर इसको व्यक्त करने की जरूरत नहीं है। अब आपको लिखना क्या है, तीन चीजें, और उसको आप नोट करिए। पहला, आप जो रिक्रूटमेंट मैनेजर है, हायरिंग मैनेजर है या जो भी व्यक्ति आपके साथ कम्युनिकेट कर रहा है उसका आप धन्यवाद करिए। आप कहिए कि आपका शुक्रिया, आपने मुझे रिजल्ट भेजा, मुझे फीडबैक भेजी। हाँ, आप कह सकते हैं कि मुझे इस वक्त बहुत अच्छा नहीं लग रहा है। दूसरा, आपको बड़े ही सुंदर शब्दों में कहना है कि क्या आपके पास मेरे लिए कोई फीडबैक है जिससे मैं अपने अंदर कुछ सुधार ला सकूं। और तीसरा, आपको उस रिक्रूटमेंट मैनेजर या उस टीम हेड को कहना है कि क्या आपके पास अभी या फ्यूचर में आपकी टीम में या किसी दूसरी टीम में ऐसी या इससे मिलती जुलती कोई अपॉर्चुनिटी है, अगर है तो क्या आप उसके बारे में मुझे सूचित करेंगे, क्या आप मेरे को एक्टिव डेटा बैंक में उसके लिए रख सकते हैं। और कौन जाने कि ये बातें इतनी अच्छी लगे रिक्रूटमेंट मैनेजर को कि वो या तो आपको दूसरी पोजीशन के लिए मिल लें जल्दी से, या आपके रेज्यूमे को वो फॉरवर्ड कर दे अपनी दूसरी टीम के कॉलीग को कि भाई इनसे आप जरूर मिल लो, ये मेरी रिकमेंडेशन है। अब हो सकता है कि आप कहें अच्छा भाई इतनी अच्छी अच्छी बातें बता रहे हो तो email का सैंपल दिखाओ। तो लीजिए, अब आपकी स्क्रीन पर आ गया email का सैंपल और मैं आपकी सुविधा के लिए इसको पढ़ भी देता हूं और आप इस वीडियो को पॉज करके या रिवाइंड करके देख भी सकते हैं। लीजिए, मैं पढ़ रहा हूं। डियर मिस्टर राहुल कुमार। अब राहुल कुमार का मतलब ये नहीं कि आप इसको बिल्कुल कॉपी पेस्ट कर दें। जो भी व्यक्ति ने, चाहे वो पुरुष है महिला है, उन्होंने आपको संपर्क किया है, आपको उन्होंने रिजल्ट बताया है। Thank you for your email and sharing this information with me. As you can imagine, I am quite disappointed.
to be not a part of your team, but I wish you and the selected candidate all the best. तो आप ये नहीं कह रहे हैं कि मैं सुपर हीरो हूँ और मुझे तो जरा भी फर्क नहीं पड़ा है। नहीं, आप कह सकते हैं मैं उदास हूँ, पर फिर भी मैं इसको ग्रेसफुली एक्सेप्ट कर रहा हूँ और आपको और जो कैंडिडेट आपने सेलेक्ट किया है उसको मैं शुभकामनाएँ देता हूँ। फिर हम लिखते हैं, I will continue to aspire to join your organisation और डिपार्टमेंट जो भी है, कि भाई मेरी इच्छा हमेशा रहेगी कि मैं आपके साथ काम करूँ। While I continue working with my present employers and add to my experience. तो आप ये कह रहे हैं कि मैं जहाँ पर हूँ वहाँ पर काम करता रहूँगा और अपने एक्सपीरियंस में इजाफा करता रहूँगा, बढ़ोतरी करता रहूँगा। ये नहीं कि मैं आसमान की तरफ देखकर ये सोचता रहूँगा कि कब कॉल आएगी, कब कॉल आएगी। फिर से ये दिखा रहा है कि आप कितने पॉजिटिव हैं, आप कितने प्रोएक्टिव हैं। Therefore, should you have a similar opportunity now or in future in your team or other team, please do keep my resume in your active data bank. ये तो मैंने आपको पहले से ही समझा दिया है। फिर हम फीडबैक के लिए लिखते हैं, may I ask you to share if you have any specific feedback so that I could use it to improve my interview skills और fit better for this type of position. क्या आपके पास मेरे लिए कोई फीडबैक है जिससे मैं अपनी इंटरव्यू स्किल्स या इस रोल के लिए जो फिटमेंट है उसको मैं इम्प्रूव कर सकूँ, उसमें मैं सुधार ला सकूँ। और फिर अंत में जो लिखते हैं, I would be very grateful for your input, thank you again and don't hesitate to reach out to me should you have any opportunity in future. बस ये इतनी सी बात थी और आपके इस छोटे से एक्शन से कौन जाने कि कल आप उस कंपनी में काम कर रहे हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर इसको लाइक और शेयर करें। और हाँ, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी वाले निशान को भी क्लिक कर दें। मिलते हैं एक और यूजफुल वीडियो में।